हर कोई सफल होना चाहता है अमीर बनना चाहता है लेकिन उसके लिए इमानदारी से महनत करने वाले सिर्फ चुनिंदा लोग होते हैं जो महनत करते हैं और सफल हो जाते हैं लेकिन सफलता कि इस रेस को पार करना इतना आसान भी नहीं होता इस रेस में दोड़ते दोड़ते च हम आपको सफलता के वो साथ नियम बताएंगे, जिनें फोलो करने के बाद सफलता आपके पीछे दोड़ेगी, रूल नमबर वन, नेवर गिव अप, हार मान लेना, ये बहुत गंदी आदत है, और उतना ही कायर पना भी, पता नहीं लोग हार क्यों मान लेते हैं, पता नहीं उन्हें ऐसा क्यों लगता है, कि अब हमसे ना हो पाएगा, हो सकता है आपने सो बार कोशिस की, और आप हर बार ऐसफल होए, लेकिन क्या पता अगले ही ट्राई में आप सफल हो जाओ, एक अंदर की बात बताता हूँ, पता है, आपको बार बार निरासा, या फिर ऐसफलता क्यों मिलती है, क्योंकि आप अपने कमियों पर काम नहीं करते हूँ, ऐसफलता आपको ये बताती है, कि आप में ये कमिया हैं, आपने ये गलतियां की हैं, लेकिन आप वही सेम चीज, सेम गलती दुबारा repeat करते हो और fail हो जाते हो तो ऐसे में तुम success कैसे expect कर सकते हो अगर सफल होना है तो आगे वढ़ने से पहले इस बात का जरूर ध्यान रखो कि जो गलतियां आपने पहले किये वो दुबारा repeat ना हो और सबसे man cheese कभी भी give up मत करो हार मत मानो rule no.2 जो करना चाते हो वही करो आप जिंदगी में जो भी करना चाते हो वही करो ना कि जिसमें फाइदा हो या जो सबी कर रहे हो exactly आपका जो passion है जिसमें आपका मन लगता है जिसमें आपको मज़ा आता है उस तरह का profession चुनो हर किसी की अपनी एक खुबी होती है और जब आप अपने passion को profession बना लेते हो तब ना तो पैसा बड़ा लगता है और ना ही कोई outputs ये सब matter नहीं करते क्योंकि उस वक्त आपको अपने काम में मज़ा आने लगेगा और जब काम में मज़ा आने लगेगा तो पैसा भी अपने आप आने लगेगा इसलिए अपने काम में मज़ा ढूंडो और जो करना चाते हो वही करो रूल नमबर थिरी दूसरों की कम सुनो देखो अगर तुमें सफल बनना है तो दुनिया के जहमेले में पढ़ने से बचो हर इंसान अलग है सब के दिमाग अलग है सब की सोच अलग है तो सब के आइडियाज भी अलगी होंगे तो अगर तुम दुनिया की सुनोगे तो कन्फ्यूज हो जाओगे और अंत में खुद के पैरपर कुलाडी मार लोगे देखो कोई तुमें कितनी ही अच्छी से अच्छी सला क्यों ना दे लेकिन तुम खुद अच्छे से सोच समझ कर फैसला लो रूल नमबर फूर रिस्क लेने से मत डरो जब तक जिंदगी है, मूत का खत्रा है जब तक पैसे हैं, तब तक होने का खत्रा है कुछ भी पर्मानेंट नहीं है इसलिए अगर कुछ भी अच्छा करने जा रहे हो और उसके लिए रिस्क लेने की जरूरत पड़ती है तो लो, क्योंकि अगर आज तुम इसके लिए रिस्क लेते हो, और अगर ऐसे फ़ल हो भी जाते हो तो आज से 50 साल बाद, जब विस्तर पर पड़े तुम अपनी आखरी सांसे गिन रहे होंगे तो तुम्हें अफसोस तो नहीं होगा न कि कास उस समय में थोड़ा सा रिस्क उठा लेता कास में थोड़ी और कोशिस कर लेता और दूसरी तरफ, अगर थोड़ा रिस्क लेने से तुम सफल हो जाते हो, तो अपनी आगे की जिंदगी तुम खुद इमेजिन कर सकते हो इसलिए रिस्क लेना सीखो, इससे डरो मत रूल नमर फाइव, जरूरी काम पहले करो देखो ये बहुत जरूरी है, कि तुम जरूरी काम पहले करो क्योंकि जरूरी काम ज्यादा जरूरी है ऐसे काम पर ज्यादा समय क्यों देना जहां से तुमें कोई खास फाइदा नहीं है बजाए इसके कि तुम उस पर काम करो जिसको करने की वाकई जरूरत हो अलावा और कुछ दिखे ही नहीं distractions अगर तुम्हें distract करने की कोशिस करें तो उखाड फैको distraction के source को और अपना focus बनाए रखो अपने focus को भूल से भी डग मगाने मत दो क्योंकि अगर focus विगड़ा तो जिंदगी विगड़ जाएगी focus की ताकत क्या होती है और इससे आपकी जिंदगी कैसे बदलती है इसे अच्छे से जानने के लिए आप एक audiobook power of focus सुन सकते हैं और ये audiobook आपको कुकु FM पर आसान इसे मिल जाएगी दोस्तों कुकु FM इंडिया का leading audiobook platform है जहां आप आप ऐसी ही सेकड़ ओडियो बुक्स सुन सकते हैं वो भी अलग-अलग भारतिय वासा हों में देखो वैसे तो इनका annual subscription 399 में रुपय का है लेकिन अगर आप हमारा code MW50 यूज करोगे तो पहले 500 subscribers को 50% का discount मिल जाएगा तो अगर आप ये ओडियो बुक्स सुनना चाते हैं तो जल्दी कीजिए लिंक description box में rule no 7 रगड कर महनत करो देखो यार महनत कोई नहीं करना चाता लेकिन कुछ भी हो जब महनत करने के बाद उसके परिणाम के तोर पर सफलता मिलती है न तो बड़ा मज़ा आता है और वैसे भी हर सफल इंसान अपने नींद चैन को त्याक कर रगड कर महनत करता है तभी वो उस मुकाम पर पहुँचता है और उस मुकाम पर बरकरार रहता है और यही आपको भी करना है आपको अपने गोल को पाने के लिए रगड़ कर महनत करनी है तभी आप सफल हो पाओगे दोस्तों ये थे सफलता के सातनियम जिनें आपको जरूर फोलो करना चाहिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए मोटिवेशन के साथ जैहिन वन दे मात रहूं